नमस्कार, मैं Milan Patel Registered Pharmacist आपका हार्दिक स्वागत करता हूं आपकी अपनी YouTube channel health and medicine Hindi में। Aaj ke video me main aapko Amlodipine tablet के बारे में bataunga, जिसके अंतर्गत Amlodipine tablet का उपयोग, mechanism of action मतलब कि यह दवाई किस प्रकार से काम करती है, dosage और side effects क्या हो सकती है उसके बारे में bataunga. तो बिना देरी किए Aaj ke video की शुरुआत करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं Amlodipine tablet के उपयोग के बारे में। सबसे पहला उपयोग है यूज इन हाइपरटेंशन। हाइपरटेंशन का मतलब है उच्च रक्तचाप, मतलब कि हाई ब्लड प्रेशर। अगर किसी व्यक्ति का ब्लड प्रेशर हाई है तो फिर उसे ट्रीट करने के लिए, ब्लड प्रेशर को नियंत्रण में लाने के लिए डॉक्टर Amlodipine tablet वह व्यक्ति को प्रिस्क्राइब करके देते हैं, जिससे क्या होगा कि ब्लड प्रेशर नियंत्रण में रहेगा, ताकि इन फ्यूचर इसकी कॉम्प्लिकेशंस जैसे कि हृदय संबंधित समस्याएं और किडनी संबंधित समस्याएं होने का खतरा काफ़ी कम हो जाता है। दूसरा उपयोग है यूज इन एंजाइना यानी कि chest pain. Amlodipine दवाई का उपयोग कुछ प्रकार के सीने के दर्द जैसे कि एंजाइना को ट्रीट करने के लिए दिया जाता है। हालांकि Amlodipine tablet जो सीने में दर्द हो रहा है उसे तुरंत ही बंद नहीं कर सकती, तुरंत ही कम नहीं कर सकती, लेकिन धीरे धीरे जो दर्द हो रहा है वो कम होता जाता है। इसके अलावा Amlodipine tablet का उपयोग हमारे heart muscles तक अच्छी मात्रा में oxygenated ब्लड पहुंच पाए, वहां तक का जो ब्लड फ्लो है वो इंप्रूव हो पाए, उसके लिए भी किया जाता है। अब बात करते हैं mechanism of action, मतलब कि Amlodipine दवाई किस प्रकार से काम करती है। Amlodipine दवाई calcium channel blocker के तौर पर काम करती है, जिससे क्या होगा कि आपके vascular smooth muscles और आपके heart muscles में calcium ion का influx inhibit होता है, जिसकी वजह से जो vasodilation की प्रोसेस है वो स्टार्ट होती है। vasodilation का मतलब है कि आपकी जो ब्लड वेजल्स है वो रिलैक्स हो जाती है, जिसकी वजह से ब्लड प्रेशर नियंत्रण में आ सकता है। vasodilation यानी कि ब्लड वेजल्स के रिलैक्सेशन की वजह से हमारे heart muscles तक अच्छी मात्रा में oxygenated ब्लड भी पहुंचता है, जिसकी वजह से एंजाइना यानी कि chest pain, सीने में होने वाले दर्द से भी राहत मिल सकती है। अगर बात करें dosage की, तो एडल्ट में Amlodipine का डोज, शुरुआती dose 5 M G once in a day, मतलब कि Amlodipine tablet एक दिन में 5 एम जी तक हम दे सकते हैं। यह जो डोज होता है डॉक्टर जरूरत होने पर उसे 5 एम जी से इंक्रीज भी कर सकते हैं। 6 साल से लेकर 17 साल के बच्चों के लिए यह dose 2.5 M G once in a day से लेकर 5 M G once in a day तक हो सकता है। देखिए, मरीज को अगर पहले से ही लीवर संबंधित कोई समस्या है तो ऐसे में Amlodipine के डोज को समय समय पर एडजस्ट करना काफ़ी ज़रूरी होता है, जिसके लिए डॉक्टर क्या करते हैं, लीवर संबंधित कुछ डायग्नोसिस करवाते हैं, उसके रिजल्ट के आधार पर डॉक्टर जो डोज होता है Amlodipine का उसे समय समय पर चेंज करते हैं, उसे मॉडिफाई करते हैं, एडजस्ट करते हैं।
अगर कॉमन साइड इफेक्ट्स की बात करें तो Amlodipine tablet के रेगुलर सेवन से कुछ इस प्रकार की कॉमन साइड इफेक्ट्स देखने को मिल सकती है, जैसे कि एडेमा यानी कि पैरों में सूजन आ जाना, डिजीनेस यानी कि चक्कर जैसा महसूस होना, फटीग यानी कि थकान महसूस होना, नोजिया यानी कि जी मचलना, वोमिटिंग यानी कि उल्टी जैसा लगना, हेडेक सिर दर्द होना और पल्पिटेशन यानी कि दिल की धड़कनें अनियमित हो जाना। तो इस प्रकार की साइड इफेक्ट्स दिखाई दे सकती है। अगर Amlodipine दवाई का ओवरडोज हो जाता है, अगर कोई व्यक्ति हद से ज़्यादा मात्रा में Amlodipine tablet का सेवन कर लेता है तो फिर सीवियर हाइपोटेंशन यानी कि बहुत ही ज़्यादा मात्रा में ब्लड प्रेशर कम हो जाता है, हद से ज़्यादा ब्लड प्रेशर में गिरावट आ जाती है, जिसकी वजह से अनकॉन्शियसनेस हो सकती है। जब भी इस प्रकार की प्रॉब्लम होती है, ओवरडोज की प्रॉब्लम होती है, तो हार्ट मसल्स तक अच्छे से ऑक्सीजन ब्लड भी नहीं पहुंच पाता, तो जो चेस्ट पेन यानी कि सीने में दर्द की स्थिति है वो और ज़्यादा बढ़ सकती है। साथ ही साथ हार्ट अटैक जैसी स्थिति भी पैदा हो सकती है, तो इस बात का भी ध्यान रखना है। तो यह थी जानकारी Amlodipine tablet के उपयोग, mechanism of action, doses और साइड इफेक्ट्स के बारे में। अगर इस video से रिलेटेड कोई भी सवाल है कमेंट में बेझिझक पूछिएगा। अगर कमेंट में अनकंफर्टेबल है तो डायरेक्टली मुझे मेल कर सकते हैं Q N A dot H M at the rate Gmail dot com पर। तो फिलहाल इस video में बस इतना ही। आज का video ध्यान से देखने और सुनने के लिए आपका धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।